S K Culinary Art, source for easy and tasty recipe.
Share and subscribe to my channel, S K Culinary Art.
Hello friends, S K culinary art में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ एक स्वादिष्ट Indian sweet जो पनीर से बनाएंगे। इसे पनीर जलेबी कहते हैं। ये छेना जलेबी की रेसिपी आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। तो दोस्तों, ज़्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज की recipe, unique Indian sweet chhena jalebi recipe. मैंने एक लीटर दूध रख दिया है छेना बनाने के लिए। देखिए, बार बार ऐसे चलाते रहने का चम्मच को, दूध नीचे ना चिपके इसके लिए। एक उबाल आ जाएगा तो गैस बंद करना है। देखिए, दूध में अच्छे से उबाल आ गया है। अभी हम गैस बंद कर देते हैं। थोड़ा ठंडा होने देगा, उसका जो धुआं है निकल जाए, फिर हम उसमें विनेगर ऐड करना है। देखिए, अच्छे से उबाल आ गया। गैस को बंद करते हैं, इसका जो धुआं है वो निकल जाए। देखिए, तीन चम्मच विनेगर लिया और चार चम्मच पानी लिया है। इसको अच्छे से मिक्स किया है, थोड़ा थोड़ा करके देते जाएगा और हिलाते जाएगा ऐसे करके। देखिए, फटना चालू हो गया है। देखिए, एकदम अच्छे से छेना तैयार हो गया। थोड़ा सा पानी बच गया है, विनेगर का पानी, तो उसको फेंक देता है, इसको ज़रूरत नहीं है, जितना ज़रूरत है हम ले लिया। देखिए, बहुत जल्दी भी हो जाता है। और ये वाला जो छेना है ना, बहुत सॉफ्ट होता है। अगर गैस को ऑफ करके छेना फाड़ेगा तो बहुत सॉफ्ट होता है, और गैस ऑन करके करने से छेना तो बन जाता है, पर बहुत हार्ड होता है वो। इसको छान लेते हैं। एक स्ट्रेनर ले लिया है और ये हंडी के ऊपर रख दिया, और वाइट कपड़ा लिया है, इसको थोड़ा गीला कर लिया तो नहीं चिपकेगा। गीला करने से ना अच्छे से निकल जाता है। अभी इसमें छान लेना।
देखिए इसमें निकाल लिया और ये पानी को हम रख देते हैं, इसको दूसरा सब्जी बनाने में काम आएगा। और इसको ऊपर से थोड़ा पानी दे के धो लेगा, क्योंकि वो उसका जो खट्टा पानी नहीं रहेगा विनेगर का, तो अच्छे से धो लेना होगा। तो पानी अच्छे से निचोड़ लेगा हाथ से, बहुत ज़्यादा ज़ोर से नहीं करने का, क्योंकि उसका जो क्रीम रहता निकल जाएगा। देखिए कितना अच्छा छेना बन गया, बहुत सॉफ्ट हुआ। अब इसको अच्छे से हाथ से स्मैश करना पड़ेगा, एकदम प्लेन करना होगा, क्योंकि एकदम स्मूथ होना चाहिए, दाना दाना नहीं रहना चाहिए। देखिए ऐसे करके पूरा स्मूथ हो जाएगा। देखिए कितना स्मूथ हो गया है, देखने से ही पता चलेगा, और दाना दाना नहीं है। अभी इसमें maida ऐड करना है। चार चम्मच maida ले ले रहा, चार चम्मच ही लेगा, दो चम्मच corn flour. अब इसको अच्छा से मिक्स करना होगा। और दो चम्मच milk powder. ये milk powder optional है, पर ये देने से बहुत ज़्यादा टेस्टी होता है। देखिए बेकिंग सोडा लिया है, हाफ टी स्पून से भी कम लिया है, इसको भी थोड़ा दे देगा तो अच्छे से फूलेगा जलेबी। एकदम अच्छे से मिक्स करना होगा। ज़रूरत पड़ने से दूध दे सकता, लिक्विड दूध या पानी भी दे सकता। देखिए सॉफ्ट डो हो गया है, इसमें बिल्कुल पानी नहीं लगा, पूरा ठीक से हो गया है। एक्चुअली माप से सब कुछ ठीक से लेने से दूसरा ज़रूरत नहीं पड़ता है। अब इसको थोड़ा रेस्ट के लिए रख देते हैं। देखिए कितना सॉफ्ट हुआ। अब इसको रेस्ट के लिए रखते हैं। उतना टाइम हम एक sugar syrup बना लेते हैं। ये कप का माप से हम दो कप शुगर ले लेते हैं और इसमें डेढ़ कप पानी देगा। इसी कप में से ही देगा जो कप से हम चीनी लिया है, डेढ़ कप पानी देगा। देखिए और हाफ कप दिया।
गैस को ऑन कर दिया है और इसको अच्छा से एकदम डिज़ोल्व होने देने का चीनी को। चीनी एकदम गल जाए उसके बाद थोड़ा उबाल आएगा, थोड़ा गाढ़ा रखना होगा, कोई तार नहीं पर चिप चिप करेगा, ऐसी गाढ़ा रखना होगा। जैसे हनी जैसे हाथ में लेने से चिप चिप करता है वैसी टाइप का रखना होगा। और इसमें half teaspoon lemon juice add कर रहा, चीनी क्रिस्टल ना हो जाए इसलिए। देखिए sugar syrup एक साइड में हो रहा और दूसरा साइड में हम इसका शेप दे देता है जलेबी का। इसमें हाफ टी स्पून थोड़ा घी मिलाएगा, इसमें घी दे देना। इसको थोड़ा मिक्स करना होगा अच्छे से, इसमें मिक्स कर लेता है। ये छोटा छोटा बॉल बना लेता है। सिरप एकदम बन गया, पूरा हम चेक करके देख लिया, पूरा चिप चिप कर रहा। देखिए अब इसको बंद करता है गैस। देखिए गोल गोल कर लिया है। अब इसको थोड़ा ऐसे करके लंबा करके सेप देना होगा जलेबी का। देखिए ऐसे करके लंबा करके सेप देना होगा। अब इसी करके इसको राउंड करना होगा, ऐसे करके बनाना होगा। कि मैंने एक तो हाथ से दिखा दिया और अभी क्या किया, पूरा बैटर को पाइपिंग बैग में ले लिया। तो इसमें क्या सब कुछ समान होगा, हाथ से करने से छोटा बड़ा हो सकता है, इसमें सब एक ही माप का होगा, इसीलिए हम इसमें भर लिया। और पाइपिंग बैग नहीं है तो दूध का दूध जो आता है ना जो बैग में, उसमें भी कर सकते हो, वो पॉलीथीन में। तो अब इसको थोड़ा कटिंग करना होगा, ये थोड़ा कटिंग कर लेता है। देखिए इसको ऐसे पुश करके करना होगा, इसको ऐसे करके दबा देना होगा तो इसमें चिपक जाएगा। देखिए फ्राई करने के लिए ऑयल रख दिया है और बबल्स होने भी लगा है। मीडियम गरम होगा तो ऑयल में डाल देने का, एक एक करके फ्राई करने का। देखिए एक एक करके छोड़ देगा।
इसको एकदम गोल्डन कलर लाना होगा, एकदम अच्छे से फ्राई करना होगा। कलर एकदम गोल्डन कलर आए तभी उठाने का। एक एक करके इसको चेंज करता है। नीचे वाला पोर्शन हो गया है तो उसको थोड़ा चेंज कर देने का। बहुत अच्छा कलर आ रहा है। थोड़ा चाशनी में डालने होगा ना इसको, sugar syrup को थोड़ा गर्म रखना होगा। और उसमें इलायची देने भूल गया। sugar syrup में तीन ठो इलायची कूट के दे देता है। देखिए तीन ठो इलायची दे दे रहा। दूसरा गैस में हम थोड़ा स्लो करके रख दिया चाशनी को, क्योंकि एकदम ठंडा हो गया था। गरम में देगा तभी अच्छे से रस पकड़ेगा। इसको से चेंज कर दे रहा। एक साइड एकदम अच्छे से हो गया। देखिए इसी कलर आना चाहिए, एकदम डार्क कलर। अब इसको चाशनी में गरम गरम ही डाल देता है। अभी दूसरा बैच इस छोड़ दे रहा है। इसे कोन बना के करने से क्या सब शेप एक ही जैसा होगा। हाथ से करने से थोड़ा ध्यान से करने पड़ेगा। देखिए इसको sugar syrup में दे दिया है, इसको थोड़ा ढक के रख देता है, अच्छे से एकदम रसीला बन जाएगा। देखिए एकदम छेना का जलेबी जो है एकदम अच्छे से पूरा रस में डूब गया, एकदम सॉफ्ट हुआ है बहुत। अभी हम प्लेटिंग करके दिखा रही हूँ। देखिए कितना रसीला हुआ, पूरा रस से भरा हुआ है, बहुत सॉफ्ट हुआ है। ये खाने में बहुत अच्छा लगता है। ये ट्रेडिशनल रेसिपी है। ये थोड़ा पिस्ता से गार्निश कर दिया है और ऊपर से थोड़ा रस दे दे रहा, देखने भी अच्छा लगता है, खाने तो बहुत ही टेस्टी होगा। आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइए कैसे बना, और आप लोग भी ट्राई कीजिए घर में।
फ्रेंड्स, आज की पनीर की जलेबी रेडी हो चुकी है। अगर आपको ये छेना जलेबी की रेसिपी पसंद आई हो तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आज बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.